नमस्कार दोस्तों, MANKUFIN चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं मनोज कुमार। दोस्तों, पिछले कई सप्ताह में मैंने आपको बताया था कि मार्केट एक आ, चैनल में चल रहा है और मार्केट में हमने देखा कि मार्केट इन दोनों बैंड के बीच मार्केट कुछ समय के लिए चला और उसके बाद इस बैंड पर मार्केट ने ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद मार्केट अपने आप ट्रेंड को कायम रखा और मार्केट ने फिर से एक ब्रेकआउट दिया है, वो मैं अभी आपको दिखाता हूं। मैं चार्ट पर ड्राइंग करके आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कि कैसे मार्केट में फिर एक ब्रेकआउट आया है और अब मार्केट का अगला टारगेट क्या हो सकता है। पिछले वाले वीडियोस में मैंने जो जो टारगेट दिए वो सारे टारगेट हिट हुए, जहां मैंने 17,500 का टारगेट दिया, 18,000 का टारगेट दिया, मार्केट 18,000 के करीब है, 17,929 पर मार्केट आज क्लोजिंग भी दिया है। और अब मार्केट का अगला टारगेट क्या हो सकता है और मार्केट क्या अभी भी अप ट्रेंड में रहेगा या फिर मार्केट में अब यहाँ से गिरावट आएगी, ये सारी चीज़ों को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। इसके साथ ही मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मार्केट में कल एक्सपायरी का एंड है, यानी कि लास्ट डे है एक्सपायरी का और नया एक्सपायरी शुरू होने वाला है। ऐसे में हमें वैसे लेवल को फाइंड आउट करना है जहां हम ऑप्शन को बाई कर सकते हैं और ऑप्शन को सेल करके पैसे बना सकते हैं। हमें ऐसे लेवल पर ऑप्शन को सेल करना है जहां से या तो मार्केट ऊपर रहे या फिर मार्केट उसके नीचे ही रहे, ताकि हम ऑप्शन में सेल करके पैसे बना सके। साथ ही साथ हमें ऐसे लेवल को फाइंड आउट करना है जहां आने वाले एक्सपायरी में मार्केट उस लेवल को छू सके, जहां हम ऑप्शन को बाई करके पैसा बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको जो अभी अभी मार्केट में ब्रेकआउट आया था और उस ब्रेकआउट को मार्केट फॉलो भी कर रहा है, तो चलिए हम इस चार्ट पर आपको कुछ ड्राइंग करके उस ब्रेकआउट को दिखाने की कोशिश करते हैं। उससे पहले मैं एक बार और आपको रिपीट कर देना चाहता हूं कि मार्केट पिछले कुछ सप्ताह में एक चैनल में चल रहा था और चैनल में चलने के बाद जो है मार्केट में ब्रेकआउट आया और इस चैनल के बाहर जब मार्केट निकला तो मार्केट ने इस वाले लाइन को, यानी कि जो इसका रेजिस्टेंस था, इसको अपना इसने सपोर्ट बना लिया। आप देख सकते हैं इस लाइन पर इसने यहाँ पर सपोर्ट भी लिया था और उसके बाद मार्केट सपोर्ट लेने के बाद मार्केट अपने अप ट्रेंड में आगे बढ़ता रहा और फिर से मार्केट में एक ब्रेकआउट आ चुका है और उस ब्रेकआउट को मैं अभी आपको दिखाने वाला हूं। तो आगे बढ़ने से पहले मुझे इस ड्राइंग को यहाँ डिलीट करना होगा और एक नया ड्राइंग करके आपको दिखाना होगा ताकि आपको भी दिखे कि मार्केट में कैसा ब्रेकआउट आया है और कितना अच्छा ब्रेकआउट आया है और इस ब्रेकआउट को मार्केट फॉलो भी कर रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के साथ साथ मैं इस ड्राइंग को यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। तो दोस्तों, हमें क्या करना है, हमें पहले इसे यहाँ से मैं इसे थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ। तो यहाँ पर हमें क्या करना है कि ट्रेंड लाइन को सिलेक्ट करना है। ट्रेंड लाइन को सिलेक्ट करने के लिए फर्स्ट वाला जो आप देख सकते हैं, इस ट्रेंड लाइन को हमें यहाँ से सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद हमें क्या करना है, इस हाई और इस हाई को मिला देना है। मिलाने के बाद आप देखेंगे कि ये वाला हाई और ये वाला हाई आपस में ऑटोमेटिक मिल जाएगा। तो यहाँ से हमें एक ट्रेंड लाइन खींच देना है। देखो मैंने इस दो हाई को मिलाया, ऑटोमेटिक ये दोनों हाई भी मिल गए। तो यहाँ पर हमें क्या देखना है कि हमने देखा कि जब हमने इस हाई को और इस हाई को मिलाया तो ऑटोमेटिक यहाँ पर ये वाला हाई और ये वाला हाई भी मिल गया। तो अब हमें यहाँ पर ब्रेकआउट जो दिख रहा है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मार्केट ने एक ब्रेकआउट दिया था, इस लाइन के ऊपर मार्केट निकल गया ब्रेकआउट देने के बाद, और अब मार्केट इस लाइन को सपोर्ट बना लिया और उस सपोर्ट को फॉलो भी कर रहा है। तो आपको मैं यहाँ पर इसे जूम करके दिखाऊंगा तो आपको ज़्यादा अच्छा से समझ में आएगा। तो देखो मैंने यहाँ पर इसे जूम कर लिया। जूम करने के बाद जो है इस लाइन के ऊपर जब मार्केट ने ब्रेकआउट दिया तो उसके साथ ही इसने एक रेड कैंडल भी बनाया। आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने चार घंटे का टाइम फ्रेम ले रखा है। चार घंटे के टाइम फ्रेम पर मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे मार्केट ने अगेन एक ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट देने के बाद मार्केट अभी भी अपने ट्रेंड को फॉलो कर रहा है। ट्रेंड कौन सा है मार्केट में? तो मार्केट में अभी भी अप ट्रेंड बना हुआ है। आप यहाँ पर साफ तौर पर देख सकते हैं कि मार्केट में अप ट्रेंड बना हुआ है। आप देखेंगे यहाँ पर इसने एक रेड कैंडल बनाया, फिर इसने एक ग्रीन कैंडल बनाया, यानी कि मार्केट रेड कैंडल बनाया तो ऐसा लगा कि मार्केट चाहता तो इस लाइन को तोड़ करके नीचे भी आ सकता था, लेकिन मार्केट ने यहाँ से यू टर्न ले लिया, यानी कि मार्केट यहाँ पर रेड कैंडल बनाया, उसके बाद फिर इसने एक ग्रीन कैंडल बना करके वापस ऊपर की तरफ घूम गया। तो मार्केट में क्या था, ये यू टर्न था जहां इसने इस लाइन को अपना सपोर्ट बना लिया, ये वाली लाइन को अपना सपोर्ट बना लिया और मार्केट वापस यू टर्न ले करके अपने ट्रेंड को फॉलो कर रहा है अभी भी। तो मार्केट में अभी भी अप ट्रेंड बना हुआ है और लेकिन अब मार्केट में थोड़ी सुस्ती आ सकती है, मार्केट थोड़ा ऊपर से नीचे की तरफ घूम सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मार्केट ने एक डोजी कैंडल बनाया। तो डोजी कैंडल जब भी मार्केट बनाता है तो मार्केट में एक ट्रेंड रिवर्सल आने की संभावना आ जाती है। तो ट्रेंड रिवर्सल तो यहाँ से आ तो सकता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अब मार्केट यहाँ से वापस सत्रह हज़ार की तरफ मूव कर लेगा या सत्रह हज़ार दो सौ, तीन सौ की तरफ मूव कर लेगा या फिर सत्रह हज़ार से भी नीचे आ जाएगा। ऐसा कुछ बड़ा होने वाला नहीं है मार्केट में, क्योंकि मार्केट में एक बहुत स्ट्रॉन्ग ट्रेंड है जो अप ट्रेंड ही है। मार्केट अप ट्रेंड को बहुत स्ट्रांगली फॉलो कर रहा है और जब भी कोई ट्रेंड होता है मार्केट में तो थोड़ी बहुत ऊपर नीचे ऊपर नीचे, आप सभी जानते हैं कि मार्केट किस तरह से सांप की चाल चलता है। मार्केट हमेशा जो है स्ट्रेट फॉरवर्ड में इस तरह से नहीं चलता है, मार्केट हमेशा इस तरह ही से ही चलता है। तो मार्केट मान लो कि अगर मार्केट ऊपर की तरफ बढ़ रहा है तो मार्केट इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से मार्केट चलेगा ऊपर में। तो बस यही जस्ट मार्केट में हो रहा है। और मार्केट में अभी हमने देखा कि मार्केट में एक डोजी कैंडल फॉर्म हुआ है और डोजी कैंडल फॉर्म होने के बाद मार्केट में एक छोटी सी गिरावट आप जो है देख सकते हैं, जो वो भी मुझे इस लाइन पर सपोर्ट लेता हुआ दिखेगा। हो सकता है कि मार्केट सत्रह हज़ार सात सौ के आसपास आए और यहाँ से मार्केट फिर वापस ऊपर की तरफ घूमे, यानी कि यहाँ से मार्केट 200-250 पॉइंट नीचे जा सकता है, उससे ज़्यादा जाने की संभावना कम है। और अगर उससे ज़्यादा मार्केट नीचे जाता है तो हमें अपनी स्ट्रेटेजी चेंज करनी पड़ेगी, यानी कि हमें यहाँ पर weekly expiry की हम बात कर रहे हैं तो weekly expiry में हम इसे मानेंगे कि मार्केट में ट्रेंड रिवर्स हो गया है और अब हमें जो भी ऑप्शन बायर हैं उनको अपना ट्रेंड चेंज करना पड़ेगा, यानी कि अगर वो कॉल को बाय कर रखे हैं तो उनको अब अपने लॉस को कवर करना पड़ेगा और मौका है अगर चांसेस है तो पुट को बाय करके चलना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ हमने आपको ब्रेकआउट दिखाया कि मार्केट में अगेन एक ब्रेकआउट आया है और मार्केट ब्रेकआउट पर ब्रेकआउट दिया जा रहा है, बैक टू बैक मार्केट में ब्रेकआउट आ रहा है और इसके साथ ही मार्केट अपने अप ट्रेंड के ट्रेंड को लगातार फॉलो भी कर रहा है। तो मार्केट में भी थोड़ी सुस्ती आने वाली है जिसका फ़ायदा ऑप्शन सेलर को जरूर मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं कि ऑप्शन सेलर को कौन से लेवल पर ऑप्शन सेल करना चाहिए, कौन से ऑप्शन को सेल करना चाहिए और उनको मार्केट में अगर थोड़ी सी गिरावट आती है तो उसका फ़ायदा उन्हें कैसे मिलेगा। चलिए हम आपको इसको समझाने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप ये जान लें कि ऑप्शन सेलर जो ऑप्शन सेलर हैं उनको अगर नेक्स्ट वीक के एक्सपायरी पर ट्रेड करना है तो वो अभी भी पुट सेल करके ही चलेंगे, अभी कॉल साइड का कोई भी ऑप्शन वो सेल नहीं करेंगे। जो भी अगर उनको सेल करना है तो पुट साइड के ही ऑप्शन को सेल करना है और उनके लिए जो स्ट्राइक प्राइस रहेगा वो रहेगा सत्रह हज़ार छः सौ का। सत्रह हज़ार छः सौ के स्ट्राइक प्राइस पर उन्हें कॉल को, सॉरी पुट को सेल करना है और सत्रह हज़ार छः सौ के स्ट्राइक प्राइस पर <clears throat> उन्हें कैसे फ़ायदा होगा अगर मार्केट यहाँ से रिवर्स होता है, तो इसके लिए हमें जाना पड़ेगा थोड़ा ऑप्शन चैन की तरफ। तो ऑप्शन चैन की तरफ हम चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ सेंसिबल ऑप्शन चैन हमने खोल रखा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो एक्सपायरी है वो 18 अगस्त का एक्सपायरी है। यहाँ हम इसे चेंज कर देंगे और चेंज करने के बाद हम यहाँ कर देंगे 25 अगस्त, जो नेक्स्ट एक्सपायरी है मार्केट का, यानी कि weekly expiry जो होगा, नेक्स्ट weekly expiry, वो हमें यहाँ से, हमने यहाँ से सिलेक्ट कर लिया। और सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने जो यहाँ स्ट्राइक प्राइस दिया था वो था 17,600 का स्ट्राइक प्राइस। आप यहाँ पर देखेंगे कि 17,600 के स्ट्राइक प्राइस पर पुट को सेल करके चलना है, जिसका लास्ट ट्रेड प्राइस यानी कि एलटीपी है वो पैंतालीस रुपये पचहत्तर पैसा है। तो 17,600 के स्ट्राइक प्राइस पर आपको अभी पैंतालीस रुपये का प्रीमियम मिल रहा है, सॉरी पैंतालीस पॉइंट सेवन फाइव रुपीज़ का प्रीमियम मिल रहा है। तो आपको जो प्रॉफिट होने वाला है इसमें वो करीब बाईस सौ बाईस सौ तेईस सौ रुपये के आसपास प्रॉफिट होने वाला है, यानी कि एक लाख के कैपिटल पर आपको 2.2 या 2.3 परसेंट का प्रॉफिट होने वाला है केवल वन वीक में ही। तो इतना अच्छा परसेंटेज प्रॉफिट का आपको और कहीं नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कैसे अगर मार्केट में गिरावट आती है तो इसका फ़ायदा आपको कैसे मिलेगा। जैसा कि मैंने आपको चार्ट पर समझाया था कि मार्केट में अगर ट्रेंड रिवर्स भी होता है तो मार्केट सत्रह हज़ार पाँच सौ सॉरी सत्रह हज़ार सात सौ या सत्रह हज़ार छः सौ के आसपास आएगा। उससे नीचे जाना मार्केट के लिए थोड़ा सा मुमकिन नहीं है, थोड़ा सा कठिन है। अगर उसके नीचे मार्केट जाता है तब हम अपने ट्रेंड को चेंज करेंगे, यानी कि अपने स्ट्रेटेजी को चेंज करेंगे। हो सकता है कि हमें पुट में स्क्वायर ऑफ करके कॉल को सेल करना पड़े, लेकिन यहाँ अभी वैसी कोई बात नहीं है, अभी बिल्कुल हम लोग सेफ हैं और सत्रह हज़ार छः सौ के स्ट्राइक प्राइस पर ही पुट को सेल करेंगे। और इसका जो हम अगर मार्केट में ट्रेंड रिवर्स होता है थोड़ा बहुत, अगर कल मार्केट में गिरावट आती है तो उसका फ़ायदा हमें इस तरह से मिलेगा कि मार्केट जैसे ही कल अगर गिर करके खुलता है या फिर मार्केट में गिरावट आती है कल कुछ देर के बाद, तो ये जो पैंतालीस रुपये पचहत्तर पैसा का जो प्रीमियम है ये धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो आप क्या करेंगे कि कल मार्केट में थोड़ा वेट करेंगे, अगर कल ही पोजीशन बनाना है तो कल मार्केट में थोड़ा वेट करेंगे। मार्केट जब खुले तो आप साढ़े ग्यारह पौने बारह तक वेट करेंगे। साढ़े ग्यारह पौने बारह तक वेट करने के बाद आपको सत्रह हज़ार छः सौ के स्ट्राइक प्राइस पर जो ये प्रीमियम पैंतालीस रुपये पचहत्तर पैसा का दिख रहा है, ये हो सकता है कि आपको पचपन रुपये या पैंसठ रुपये के आसपास दिखने लगे। तो क्या होगा, आपका प्रीमियम बढ़ जाएगा और आपका प्रॉफिट के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। जहां आपको बाईस तेईस सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा था वहां आपका प्रॉफिट जो है तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार का दिखने लगेगा, यानी कि तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार कमाने का मौका आपको दिखने लगेगा। तो यहाँ ऑप्शन चेन में मैंने आपको दिखाया कि किस तरह से अगर मार्केट में थोड़ा सा ट्रेंड रिवर्स होता है या मार्केट में थोड़ी सी गिरावट आती है तो कैसे आपको ऑप्शन सेल करके ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बनाने का मौका मिलेगा। तो चलिए हम लोग वापस चार्ट पर चलते हैं और चार्ट पर हम लोग देखेंगे। फिर से मैं आपको लेवल वो दिखाने की कोशिश करूंगा किस लेवल पर आपको जो ऑप्शन सेल करके चलना है। तो सत्रह हज़ार छः सौ के सत्रह हज़ार छः सौ के लेवल पर ही ऑप्शन को हमें सेल करना है, कॉल सॉरी पुट ऑप्शन को। और अगर जो ऑप्शन बायर हैं वो कौन से लेवल पर ऑप्शन बाय करेंगे, तो उनके लिए जो अगला लेवल होगा वो होगा अट्ठारह हज़ार तीन सौ का। अठारह हज़ार तीन सौ के लेवल पर कॉल को बाय करके चलेंगे।
अगर मार्केट 18,000 के लेवल को तोड़ता है तो फर्दर 18,300 पहुंचने में मार्केट को बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि मार्केट अपने अप ट्रेंड को बहुत स्ट्रेंथली फॉलो कर रहा है और मार्केट में ना ही अभी कोई बड़ी गिरावट आने वाली है और ना ही मार्केट ज़्यादातर रेंज बाउंड, ज़्यादा देर तक रेंज बाउंड रहेगा। मार्केट में फिर से मार्केट जिस तरह से बैक टू बैक ब्रेकआउट दे रहा है, मार्केट आने वाले समय में भी एक बड़ी उछाल दिखाने को इंडिकेट कर रहा है। यानी कि मार्केट का जो लाइफ टाइम हाई है 18,600, उसको हो सकता है आने वाले एक दो सप्ताह में मार्केट तोड़ दे और वहां से भी आगे निकल जाए। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जो दो लेवल आपको बताया उसको मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ कि ऑप्शन सेलर 17,600 के पुट को सेल करके चल सकते हैं और ऑप्शन बायर 18,300 के कॉल को बाय करके चल सकते हैं। ये जो वीडियो मैंने बनाया है इसमें किसी भी तरह का रिकमेंडेशन हमने नहीं किया है, ना ही मेरे चैनल ने किया है। ये केवल एक, केवल एक एजुकेशनल बेस्ड वीडियो बनाया गया है जहां आप एक्सपीरियंस लेकर के ट्रेड में फ़ायदा कमा, कमा सकते हैं, अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो 17,600 के स्ट्राइक प्राइस पर आने वाले एक्सपायरी में यानी कि 25 अगस्त के एक्सपायरी पर पुट ऑप्शन को सेल करके चला जा सकता है और सत्रह अठारह हज़ार तीन सौ के कॉल ऑप्शन को 25 अगस्त के एक्सपायरी में बाय करके चला जा सकता है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में इतना है, फिर जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं, तो अगर आपको ऐसे ही वीडियोस लगातार देखने हैं, ऐसे ही लेवल्स जानने हैं ताकि आप लगातार ऑप्शन में ट्रेडिंग करके प्रॉफिट बना सके, तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, साथ ही साथ बेल बटन दबाना होगा ताकि जब भी कोई नई वीडियो जिस चैनल पर आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और आप उस वीडियो को देख करके ऑप्शन में ट्रेडिंग करके अच्छा खासा प्रॉफिट कंसिस्टेंटली बना सके। दोस्तों इससे पहले मैंने जितने भी वीडियोस बनाए हैं ऑप्शन पर, उसे देख करके जिन्होंने भी उस वीडियो को फॉलो किया काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बनाया है। जितने भी लेवल्स मैंने बताए अभी तक सारे लेवल्स अभी बिल्कुल सटीक रहे हैं, सारे लेवल्स पर ऑप्शन सेलर ने अपना प्रॉफिट बनाया है, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बनाया है। और उसी तरह फिर से हमने एक नए एक्सपायरी के लिए, एक नए वीकली एक्सपायरी के लिए नए लेवल बताए हैं और इस लेवल पर भी ट्रेड करके ऑप्शन में अच्छा खासा पैसा बनाया जा सकता है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में इतना है, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ जल्द, तब तक धन्यवाद।